नमस्कार, मेरा नाम है साजिब और आप देखना शुरू कर चुके हैं next9political byte। देखिए, Congress और विपक्ष को लेकर के लगातार 2024 को लेकर के कई बातें कही जा रही थी, कई अफवाहें उड़ रही थी और विपक्ष की एकजुटता की बात यहाँ पर की जा रही थी। अरविंद Kejriwal हो चाहे, अ, शरद पवार हो, तमाम विपक्ष 2024 तक एकजुट हो जाएंगे मजबूती से, ये बात कही जा रही थी। और लेकिन भारतीय जनता पार्टी लगातार ये बात कहते हुए नजर आ रही थी कि जैसे, अ, विधानसभा के राज्यों के ही चुनाव आएंगे वैसे ही, अ, विपक्ष जो है ताश के पत्तों की तरह बिखर जाएगा और ठीक वही देखने को मिल रहा है। अब देखिए कि जिस तरीके से त्रिपुरा, अ, और नागालैंड और मेघालय के चुनाव हुए, उसके बाद अब राजस्थान और मध्य प्रदेश के चुनाव जो है वो चौखट पर पहुंच चुके हैं, जिसके बाद Congress party जो है अपनी दोनों राज्यों की जमीन को बचाने के लिए अरविंद Kejriwal को पहले दरकिनार करने के मूड में नजर आ रही है। आपको बता दें कि Congress की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेट ने यहां पर अरविंद Kejriwal पर निशाना साधा है। उन्होंने मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी पर उनका विरोध किया और कहा कि हम आपका साथ क्यों दें, जब हम भारत जोड़ो यात्रा में हमने आपको दिल्ली में बुलाया था, आप तो नहीं आए थे, लेकिन अब हम आपका समर्थन करते हुए क्यों नजर आए। पीयूष, देखिए, अरविंद Kejriwal की आम आदमी पार्टी बड़ी मजबूती से जो है ऊपर आ रही है और, अ, आगे बढ़ रही है, तमाम राज्यों में अपने पैर पसारते हुए नजर आ रही है। पंजाब, उसके बाद गुजरात में नई पार्टी होने के नाते 5 सीट लेकर के आई, तो एक बड़ी बात है। तो अरविंद Kejriwal को Congress दरकिनार क्यों कर रही है?
नहीं, बिल्कुल देखिए, Congress तो दरकिनार करेगी अरविंद Kejriwal को, क्योंकि जहां जहां से भी Congress का पत्ता साफ हो रहा है वो कौन कर रहा है, वो अरविंद Kejriwal जी कर रहे हैं। तो इसलिए Congress का दरकिनार करना इन अरविंद Kejriwal को महागठबंधन से कह लो या फिर किसी भी किसी भी गठबंधन से कह लो, तो बिल्कुल जायज बात लगती है मुझे तो, क्योंकि देखिए पंजाब से हाथ धो बैठा Congress ने, गुजरात में देखिए जो जितने भी हवा बनी बीजेपी की, तो वो किसके बदौलत बनी थी, वो अरविंद Kejriwal के बदौलत बनी थी, क्योंकि अरविंद Kejriwal ने अपना दिल्ली मॉडल वहाँ पे शुरू कर दिया, के, के Congress वहाँ पे नीचे हो गई। दिल्ली में तो आपको पता ही है कि कैसे Congress का सफाया हो गया। तो इसलिए जहां जहां पर देखिए अरविंद Kejriwal जी आ रहे हैं, अपने पांव रख रहे हैं, वहां वहां पर देखिए Congress का जो पतन है वो शीघ्र, वो वहां पे जल्दी जल्दी देखिए वो गिरती जा रही है। जितनी जितनी तेजी से अरविंद Kejriwal बढ़ रहे हैं उतनी तेजी से Congress गिर रही है। ये मेन रीजन है।
यानी Congress को भी, अ, लेफ्टी, अ, लेफ्टिस्ट विपक्षी पार्टियों से डर है।
नहीं, बिल्कुल देखिए यहाँ पे डर तो है, लेफ्ट का डर देख लीजिए, क्योंकि आ, हम साउथ में देखिए काफ़ी दबदबा था Congress का पहले, लेकिन साउथ में देखिए अब लेफ्ट पार्टी है, कम्युनिस्ट पार्टियां देखिए आती जा रही हैं, और नॉर्थ में देखिए कि Congress का इतना दबदबा था, वहाँ पे अरविंद Kejriwal झाड़ू चल रही है वहाँ पे, तो इसलिए हर जगह से Congress को डर है। आप देखिए आज क्या हो रहा है, आज देखिए त्रिपुरा में त्रिपुरा में देख लीजिए, नागालैंड में देखिए, दोनों जगह देखिए Congress का खाता तक नहीं खुल पाया। मेघालय में देखिए थोड़े बहुत सीट आई होंगी, लेकिन जो अब ईस्ट से भी Congress का सफाया हो चुका है, नॉर्थ में तो पहले ही हो रहा था।
देखिए, क्या उम्मीद है कि जैसे दो मोर्चे जो है यहाँ पर चुनाव लड़ते हैं, एक एनडीए है और एक आपकी जो है Congress का गठबंधन जो है महागठबंधन, दोनों चुनाव लड़ते हैं।
हम्म।
लेकिन अब क्या लग रहा है कि जिस तरीके से Congress ने अरविंद Kejriwal को जो है यहाँ पर उनके खिलाफ बयान दिया, उन पर हमला बोला, तो है ना आज से कुछ दिन पहले खम्मम में एक है ना सभा आयोजित की गई थी जिसमें केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन, भगवंत मान, अरविंद Kejriwal सब शामिल हुए थे। तो क्या लगता है कि तीसरे मोर्चे की जो है शुरुआत हो जाएगी?
नहीं बिल्कुल, देखिए आपने जो बात की है ये मोर्चे की, तीसरे मोर्चे की, वो हमें कल कल भी देखने को मिला था, जहां पे समाजवादी पार्टी के जो मुख्य राष्ट्रीय महाध्यक्ष है अखिलेश यादव थे, वहां पे तेजस्वी यादव थे, लालू के बेटे छोटे बेटे थे, वहां पर एम के स्टालिन थे, पिनरई विजयन थे, वहां पे मल्लिकार्जुन खड़गे थे।
अखिलेश
वो किस लिए शामिल हुए थे? एम के स्टालिन की बर्थडे में, तमिलनाडु के सीएम जो है एम के स्टालिन, उनके बर्थडे में शामिल हुए थे। अब वैसे तो देखिए कि नीतीश कुमार ने, आप देख, आपने सुना होगा और हमारी जनता जो देख रही है उन्होंने भी सुना होगा एक कि भाजपा को सौ से नीचे ला देंगे हम, ये Congress को बोला था नीतीश कुमार ने बिहार में जब रैली कर रहे थे वो। और उसके बाद फिर देखिए प्रियंका गांधी वाड्रा ने वाड्रा ने Congress के महाअधिवेशन में कहा था कि विपक्ष को जो है वो एकजुट होना होगा, और वही विपक्ष की जो एकजुटता है वो हमें कहाँ दिखी? तमिलनाडु में दिखी कल शाम को। तो ऐसा हो सकता है कि देखिए कि थर्ड फ्रंट की जो बात कर रहे थे वो अब धीरे धीरे बनता जा रहा है। इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट देखिए कुछ ही टाइम में हम देख सुनने को मिल सकती है।
यहाँ पर यानी कि थर्ड फ्रंट जो है 2024 से पहले चुनाव लड़ेगा। और उसके बाद देखिए, क्योंकि प्रधानमंत्री चेहरा बनने की ये लड़ाई है या फिर अस्तित्व बचाने की लड़ाई है, Congress अस्तित्व बचा रही है या फिर प्रधानमंत्री का चेहरा देना चाह रही है?
नहीं बिल्कुल, मैं इस पे, मैं प्रधानमंत्री का देखिए आपने बात की है प्रधानमंत्री चेहरे की, तो मैं इसको बता देना चाहता हूं आपको कि पहले बात चल रही थी कि राहुल गांधी की देखिए जब भारत जोड़ो यात्रा शुरू नहीं हुई थी उससे पहले की मैं आपको बता, बात बता रहा हूं कि भारत जोड़ो यात्रा शुरू होने से पहले बार बार देखिए प्रधानमंत्री मोदी का जो एक हम कह सकते थे दूसरा रूप अगर बोल सकते थे कि उनको जो टक्कर दे सकता है भारत की राजनीति वो है ममता बनर्जी। पहले ये होता था, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद देखिए नीतीश कुमार को बोला गया कि नीतीश कुमार बन जाएंगे, फिर उसके बाद अखिलेश यादव, फिर अरविंद Kejriwal, अब दोबारा राहुल गांधी आ गए हैं। तो विपक्ष की देखिए, एक विपक्ष का मसला ये नहीं है कि वो एकजुट नहीं हो पा रहे, विपक्ष का मसला भी है अगर एकजुट हो भी गए तो प्रधानमंत्री पद का जो चेहरा है वो होगा कौन, ये असली क्वेश्चन बनता चाहिए।
यानी प्रधानमंत्री की उम्मीदवारी, देखिए पीयूष, ऐसे जनरल मैं आपकी राय लेना चाहता हूँ, आपको क्या लगता है कि देश के प्रधानमंत्री जो है नरेंद्र मोदी, उनकी जो मजबूत छवि बनी है 2024 के बाद, उस छवि से कौन टक्कर ले पाएगा?
देखिए इस वक्त अगर मैं, अगर आप आज ही चुनाव कराएं, अगर आप शाजेब अगर आज ही चुनाव कराते हैं तो मेरे ख्याल से देखिए ऐसा कोई भी नेता नहीं है भारत में जो उनकी छवि को टक्कर दे पाए, क्योंकि आज ही देखिए इटली के प्रधानमंत्री ने भी बोला है कि प्रधानमंत्री मोदी की टक्कर में देखिए कोई नहीं है कि उनकी जो पॉपुलैरिटी है वो उसका पूरे विश्व में कोई भी टक्कर में नहीं है। हर साल लगातार देखिए वो पॉपुलैरिटी इंडेक्स में सबसे ऊपर आते हैं, यूएस के प्रेसिडेंट से भी ऊपर आते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि सर कि अगर आज ही चुनाव हो तो उनकी पॉपुलैरिटी को कोई टक्कर दे पाएगा।
देखिए, पॉपुलैरिटी से देश तो नहीं चलता है ना। और अब देखिए कि पीयूष, मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी को आप किस तरीके से देखते
देखिए मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी देखिए ये इस वजह से है कि क्योंकि सीबीआई को अगर देखिए, अच्छा मैं पहले की बात बताता हूँ आपको कि जब मनीष सिसोदिया पहले गिरफ्तार हुए थे, बहुत ज्यादा हंगामा किया था आम आदमी पार्टी ने, काफी देर प्रदर्शन भी किया था, लेकिन उसके बाद जब वो उनका नाम जो था सीबीआई के चार्जशीट में से उनको क्लीन चिट मिल गई थी, तब देखिए उन्होंने काफी ज्यादा प्रदर्शन करा था भाजपा के खिलाफ। एक वो भी करा था कि देखिए जो झूठे केस में फंसाते हैं या काफी कुछ उन्होंने बोला था। लेकिन अब जब सीबीआई के पास सबूत है, ईडी ने भी जो सबूत दिए थे, सीबीआई के पास दोनों सबूत है जो ईडी ने दिए थे, जो खुद उन्होंने निकाले थे।
कहा जा रहा है पीयूष कि आपके अंदर भी अब जो है गुटबाजी होने लगी है, उसमें भी जो है सौरभ भारद्वाज
हम्म, बिल्कुल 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 देखिए सौरभ, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सौरभ भारद्वाज और आतिशी का जो गुटबाजी जो बोल रहे थे वो पहले हो रही थी, लेकिन अब अरविंद kejriwal की क्लोज डोर मीटिंग जो बता रहे थे कल शाम को ही हुई है इस बात पे। एलजी को पत्र लिखा था, एलजी ने देखिए उनको स्वीकार किया था कि दोनों को मंत्री बनाया जाए, लेकिन उसके बाद जो अरविंद kejriwal के जो लोग हैं अंदर ही जो पार्टी में थे, क्योंकि देखिए अरविंद kejriwal पार्टी के देखिए कोऑर्डिनेटर हैं, ठीक है, लेकिन जो पार्टी को अच्छे से चला रहा था, उनके सारे विभाग चला रहा था, वो थे मनीष सिसोदिया। मनीष सिसोदिया जो डिप्टी सीएम थे, होम मिनिस्टर थे, तो उनके जो कार्य कार्यशैली थी वो ऐसी थी कि आम आदमी पार्टी को संजो कर रख रखा था। अब जब वो चले गए तो वैसे ही देखिए कि यहाँ पर पार्टी में अंतरकलह होना शुरू हो गई। हर किसी को पद चाहिए, देखिए शाजिब, हर किसी पद की जो लालसा है वो हर किसी में है, तो इसलिए जितने भी मंत्री हैं वो हर किसी को, मनीष सिसोदिया के जाने के बाद, सत्येंद्र जैन के इस्तीफे के बाद सब एक ही निगाहों से अरविंद kejriwal को देने लगे कि हमें मिलेगा।
दिल्ली दिल्ली में कोरोना फैला हुआ था, कोरोना काल चल रहा था, सुप्रिया श्रीनेत कह रही थी और उस समय आबकारी नीति बना रही थी kejriwal की गवर्नमेंट जो है, तो प्रायोरिटी देखना चाहिए यहाँ पे कि प्रायोरिटी उस शराब को दे रही है, आबकारी नीति बना रही है, इस पर क्या?
नहीं बिल्कुल देखिए यहाँ पे Congress ने भी जमकर हमला बोला है कि सुप्रिया श्रीनेत ने बोला कि जब कोरोना चल रहा था तो ये शराब के साथ खेल रहे, शराब बांट रहे थे। तो बिल्कुल ये तो है ही कि देखिए उन्होंने शराब नीति अपनाई थी, आबकारी नीति जो नहीं लाए थे उसमें काफी सारे द्वेष थे, तभी वो आबकारी नीति वापस भी ले गई। अगर उसमें कुछ देखिए ऐसा कुछ गलत चीज नहीं होती तो वह वापस क्यों लेते? तो इस पर क्वेश्चन तो उठता है उन पर।
बहरहाल इस पर आपकी क्या राय है कमेंट करके अवश्य बताइएगा। तब तक के लिए बने रहिए और देखते रहिए next9political byte.